जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। Daily Read Book में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग 9 जनवरी 2021 का पेपर देखेंगे और यह 2nd shift का पेपर है। यह NTPC CBT-1 का पेपर है। इस वीडियो में हम लोग जनरल अवेयरनेस के प्रश्नों को देखेंगे। आज का जो पेपर होगा वो 80वां पेपर होगा, यानी इससे पहले 79 यानी 79 पेपर का अध्ययन हम लोग कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में playlist लिंक दिया हुआ है, वहां से आप एक एक करके देख लीजिए। इन सभी पेपर का pdf डाउनलोड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही Telegram link दिया हुआ है, वहां से टेलीग्राम ज्वाइन करके आप pdf को पा सकते हैं। तो आज का पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं और इसके साथ ही हम लोग Lucent सामान्य अध्ययन बुक स्टार्ट किए हुए हैं मॉडर्न हिस्ट्री का, जो शाम को प्रत्येक दिन 7 बजे आती है। अभी फ़िलहाल कुछ वजह से एक दो दिन गैप हो सकती है, लेकिन रेगुलर में आपको मिलता ही रहेगा, क्योंकि ऐसा देखा गया है कि मॉडर्न हिस्ट्री से NTPC CBT-1 में मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे गए हैं और आगे आने वाले एग्ज़ाम में जैसे CBT-2 में भी यह उम्मीद है कि मॉडर्न हिस्ट्री से अधिकतर क्वेश्चन ही होंगे। तो इसलिए पहले मॉडर्न हिस्ट्री को समाप्त करेंगे Lucent से, और देखिएगा कि मैक्सिमम क्वेश्चन हूबहू Lucent से ही लिया गया था, इसलिए आप वह सेशन को ज़रूर देखिए, सेशन को अटेंड कीजिए और कहीं से टॉपिक को क्लियर करके वहाँ पर टेस्ट देने की कोशिश कीजिए। शुरुआत में थोड़ा कम नंबर आ सकती है, लेकिन धीरे-धीरे आपको बेहतर, अ, परफॉर्मेंस होने लगेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी उन्नीस सौ तिहत्तर से भारत में बाघों की आबादी को व्यवहार्य स्तर पर बनाए रखने के लिए भारत सरकार द्वारा संचालित योजना है? तो इसका आंसर होगा प्रोजेक्ट टाइगर। तो इसमें पहला प्रश्न होगा कि उन्नीस प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुआ था? तो 1973 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, एक वयस्क मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो एक वयस्क मानव शरीर में हड्डियों की संख्या 206 होती है। और मांसपेशियों की छ-, संख्या कितनी होगी? तो छः छः तीन नौ यानी छः सौ उनचालीस। डैश ने भारतीय और यूरोपीय शैलियों को एकीकृत करके मुंबई में ताजमहल पैलेस होटल का निर्माण कराया था। तो इसका आंसर होगा जमशेद जी टाटा ने, जमशेद जी टाटा।
अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव कौन हैं? तो इसका आंसर होगा एंटोनियो गुटेरस। एंटोनियो गुटेरस हैं वर्तमान महासचिव यूएनओ के। निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक तमिलनाडु में स्थित नहीं है? तो इसका आंसर होगा बेकल किला तमिलनाडु में स्थित नहीं है, जबकि वल्लुवर कोट्टम, पद्मनाभपुरम पैलेस और मीनाक्षी अम्मन मंदिर ये सभी तमिलनाडु में स्थित है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के एक हिस्से के रूप में बालिकाओं के लिए विशेष रूप से लॉन्च किए गए बैंक खाते का क्या नाम है? तो इसका आंसर होगा सुकन्या समृद्धि। सुकन्या समृद्धि। अगला प्रश्न है, कीवी का जो संबंध फल से है उसी प्रकार लौकी का संबंध सब्जी से होगा। सन 1944 में भारत के बड़े उद्योगपतियों ने एकजुट होकर स्वतंत्रता मिलने के बाद देश में नियोजित अर्थव्यवस्था की स्थापना के लिए एक संयुक्त प्रस्ताव का मसौदा तैयार किया था। उस मसौदे को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा the Bombay plan. The Bombay plan के नाम से जाना जाता है। The God of small things उपन्यास किसने लिखा है? तो इसका आंसर होगा Arundhati Roy. The God of small thing के लेखक हैं अरुंधति रॉय। भद्रा वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? तो भद्रा वन्यजीव अभयारण्य कर्नाटक में स्थित है। भद्रा वन्यजीव अभयारण्य कर्नाटक में है, जबकि वाल्मीकि वन्यजीव अभयारण्य बिहार में है। डैश 1945 में यूएन की यूएन को लीग ऑफ नेशन के उत्तराधिकारी के रूप में स्थापित किया गया था। तो इसका आंसर होगा द्वितीय विश्व युद्ध के तुरंत बाद। द्वितीय विश्व युद्ध के तुरंत बाद। अगला प्रश्न है, पुलवामा में आतंकी हमला कब हुआ था? तो इसका आंसर होगा 2019 में। पुलवामा में आतंकी हमला 2019 में हुआ था। आर्थिक विकास एक अच्छा संकेतक डैश में निरंतर वृद्धि है। तो इसका आंसर होगा जीडीपी। आर्थिक विकास एक अच्छा संकेतक जीडीपी में निरंतर वृद्धि है। अलमारी का जो संबंध संग्रहण करना से है उसी प्रकार कुर्सी का संबंध बैठना से होगा।
एक किलो बाइट में कितने बाइट होते हैं? तो इसका आंसर होगा दस सौ चौबीस बाइट। एक के बी में दस सौ चौबीस बाइट होते हैं। ओ सी आर का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका आंसर होगा optical character recognition. O C R optical character recognition. Bharat के संविधान के अनुसार संघ के रक्षा बलों का प्रमुख कौन होता है? तो इसका आंसर होगा राष्ट्रपति। भारत के संविधान के अनुसार संघ के रक्षा बलों का प्रमुख राष्ट्रपति होता है, यानी तीनों सेनाओं का प्रमुख राष्ट्रपति होता है। निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी आंदोलन के माध्यम से औपनिवेशिक शासन के लिए एक उत्तरदायी, कार्मिक और प्रेरक दृष्टिकोण की वकालत की थी? तो इसका आंसर होगा गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले। फिर से पढ़ देते हैं, निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी आंदोलन के माध्यम से औपनिवेशिक शासन के लिए एक उत्तरदायी, कार्मिक और प्रेरक दृष्टिकोण की वकालत की? तो इसका आंसर होगा गोपाल कृष्ण गोखले। मादा एनाफिलीज मच्छर इनमें से किस रोग का वाहक है? तो इसका आंसर होगा मलेरिया। मादा एनाफिलीज रोग का वाहक है मलेरिया। 2019 में प्रणब मुखर्जी को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर होगा भारत रत्न। 2019 में प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। संयुक्त राज्य अमेरिका का कौन सा राज्य पहले रूस का भाग था? तो इसका आंसर होगा अलास्का। संयुक्त राज्य अमेरिका का कौन सा राज्य पहले रूस का भाग था? तो अलास्का, जो वर्तमान में अमेरिका में है। अक्टूबर 2020 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार कौन सा खिलाड़ी मेंस कौन सा खिलाड़ी मेंस टेनिस एटीपी के वर्तमान रैंकिंग में विश्व में प्रथम स्थान पर है? तो नोवाक जोकोविच एटीपी में। अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों ने मुगल वंश के अंतिम शासक डैश को सत्ता से बर्खास्त किया। तो इसका आंसर होगा बहादुर शाह जफर। और कहाँ निर्वासित कर दिया था? रंगून में, वहीं उसकी मृत्यु हो गई थी। नमक आंदोलन कम से कम तीन कारणों से उल्लेखनीय था। निम्नलिखित में से कौन सा उनमें से एक नहीं है? तो भारत की युवा आबादी स्कूलों में जाने लगी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो कौन सा सही है? यह पहली राष्ट्रवादी गतिविधि थी जिसमें महिलाओं ने बड़ी संख्या में भाग लिया। इस आंदोलन से अंग्रेजों को यह महसूस होने लगा था कि उनका शासन हमेशा के लिए नहीं रहेगा। और चौथा ऑप्शन है, इसे महात्मा गांधी को विश्व स्तर पर पहचान मिली। किस सिख गुरु के निमंत्रण पर सूफी संत हजरत मियाँ मीर ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर की आधारशिला रखी? तो स्वर्ण मंदिर को हरमंदिर साहिब भी कहा जाता है। तो इसका आंसर होगा श्री गुरु अर्जुन देव जी ने।
भारत में श्वेत क्रांति मूलतः किस राज्य में शुरू हुई? तो इसका आंसर होगा गुजरात में। भारत में श्वेत क्रांति की शुरुआत सर्वप्रथम गुजरात से शुरू हुई थी। जीएसएलवी का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका आंसर होगा geosynchronous satellite launch vehicle. Geosynchronous satellite launch vehicle है जीएसएलवी का पूर्ण रूप। डैश भारत का पहला संरक्षित वन है। तो इसका आंसर होगा सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भारत का संरक्षित वन है। किस प्रकार के कोयले में कार्बन की प्रतिशत मात्रा सर्वाधिक होती है? तो इसका आंसर होगा एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन की प्रतिशत मात्रा सर्वाधिक होती है। दिल्ली मेट्रो के पहले कॉरिडोर का उद्घाटन किसने किया था? तो इसका आंसर होगा अटल बिहारी वाजपेयी ने। विशाल गिलहरी किस राज्य की राजकीय पशु है? तो इसका आंसर होगा महाराष्ट्र। विशाल गिलहरी महाराष्ट्र का राजकीय पशु है। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो इसका आंसर होगा प्रतिभा देवी सिंह पाटिल भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी। केंद्र शासित प्रदेश दादर और नगर हवेली से होकर प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? तो इसका आंसर होगा दमन गंगा। दादर और नगर हवेली से होकर प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदी Daman Ganga. Video graphics array VGA रंगीन ग्राफिक्स प्रदर्शित करने की एक प्रणाली है। यह किसके द्वारा विकसित की गई थी? तो इसका आंसर होगा आईबीएम। इस ब्रह्मांड में मौजूद प्रत्येक वस्तु जो पदार्थ से निर्मित है उसे वैज्ञानिक ने क्या नाम दिया है? तो इसका आंसर होगा द्रव्य यानी मैटर। छुई मुई पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका आंसर होगा मिमोसा पुडिका। छुई मुई पौधे का वैज्ञानिक नाम है मिमोसा पुडिका। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कौन थी? तो इसका आंसर होगा कल्पना चावला। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की प्रथम महिला कल्पना चावला, जिसे कोलंबिया दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी, यह यानी एक फरवरी 2003 को। अगला प्रश्न है, डैश की हिंसक घटना के बाद गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया, ले लिया गया था। तो इसका आंसर होगा चौरा चौरी कांड। कौन सा देश ओपेक का सदस्य नहीं है? तो इसका आंसर होगा केन्या। केन्या ओपेक का सदस्य नहीं है। अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार इनमें से कौन सी कंपनी महारत्न श्रेणी में नहीं थी? तो इसका आंसर होगा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड।
इनमें से कौन भारत के एक राज्य के मुख्यमंत्री होने के साथ साथ एक सुप्रतिष्ठित आयोग के अध्यक्ष भी थे? तो इसका आंसर होगा बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल। तो इस वीडियो में इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब निश्चित रूप से कर लीजिए, क्योंकि हमने जिस दिन से ये सेट सीरीज की सीरीज का शुरुआत किया है उस दिन से लगातार वीडियो अपलोड किया जा रहा है। तो इसलिए आप सब्सक्राइब निश्चित रूप से कीजिए। ये निश्चिंत रहिए कि हम बीच में छोड़ के चले जाएंगे, धोखा देंगे। अगर मेरी तबीयत सही रही और मेरा मैं ज़िंदा रहा तो मैं निश्चित रूप से आपको हर संभव प्रयास करूंगा, हर संभव मदद करने की प्रयास करूंगा। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब निश्चित रूप से कर लें, इस चैनल का हिस्सा ज़रूर बनिए। कुछ दिन बन के देखिए, अगर रेगुलर नहीं देख देखिएगा, अगर रेगुलर नहीं वीडियो आ रहा है या आपके लिए सही नहीं है तो आप अनसब्सक्राइब करके चले जाइए। लेकिन फिर कुछ दिन के लिए अगर आप जांच किसी को टाइम दीजिएगा तभी तो आप पता चलेगा कि सामने वाला कैसा है। तो इसलिए इस चैनल को अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तो निश्चित रूप से कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, अगर नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं, कुछ कीजिए। और साथ में कारण ज़रूर बताइएगा कि इसमें क्या चीज़ अच्छा नहीं लगा है। और रही बात एक्सप्लेनेशन की, तो एक्सप्लेनेशन नहीं कर सकते हैं क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा तो उसमें आप देख नहीं पाइएगा। क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन को समझिए, उसके बाद उस संबंधित टॉपिक से टॉपिक को क्लियर कीजिए, फिर टेस्ट लगाइए तो आपको फ़ायदा हो सकता है। आप चाहिएगा कि एक ही वीडियो में सब कुछ क्लियर हो जाए तो ऐसा संभव नहीं है, तब आप अपने आप को या अपने माँ माँ बाप को धोखा दे रहे हैं। अगर सही वे में आपको चलना है, सही में आपको सिलेक्शन लेना है तो यहाँ एक ही वीडियो से सोचिएगा सब कुछ हो जाए तो ऐसा नहीं हो सकता है। यहाँ पर क्वेश्चन देखिए और उसके बाद संबंधित टॉपिक्स से सारे क्वेश्चन को क्लियर कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय जय भारत।